Hey hi everyone, so this is Aniket. So guys कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Diploma 5th semester के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। जी हाँ गाइज, यहाँ पे हम लोग ब्रांच वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में देखेंगे। सो गाइज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के बारे में। जी हाँ गाइज, यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग का power electronics वाला पार्ट देखेंगे। power electronics जो चैप्टर है उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो चीज़ बताना चाहता हूँ। सबसे पहला चीज़ भाई कि ये जो भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ ये टॉपर्स के लिए नहीं है कि आगे यार आप इन सारे क्वेश्चंस को पढ़ लोगे तो आप टॉप कर जाओगे। नहीं, टॉपर्स के लिए नहीं है, ये उन बच्चों के लिए जिन्हें डर लग रहा है, जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा, उनके लिए, ठीक है। क्योंकि इन क्वेश्चंस को अगर आप करके जाते हैं तो आपका 40-50 नंबर सिक्योर हो जाता है। मीन्स अगर प्रैक्टिकल वगैरह मिला करके देखा जाए तो आप 75 प्लस कर रहे होंगे आराम से, इजिली। तो उनके लिए ये क्वेश्चन है। अगर कोई टॉप करना चाहता है भाई तो ये क्वेश्चन पढ़ो और उसके साथ साथ कुछ और भी एक्स्ट्रा टॉपिक पढ़ो। मैं आप सबसे ही बोल रहा हूँ कि अगर आपका ये क्वेश्चन किया हुआ है या फिर आपने ये क्वेश्चन कर लिया तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद इसी से रिलेटेड आपको कुछ और टॉपिक्स एक्स्ट्रा में पढ़ लेना है, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पे करें तो दूसरी बात यह है कि हमारा जो डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स, उसमें जाइए, वहां पे आपका हमारा व्हाट्सएप ग्रुप लिंक है, हमारा टेलीग्राम ग्रुप लिंक है, तो व्हाट्सएप ग्रुप लिंक ज्वाइन कीजिए जो कि Diploma 5th semester के लिए है। वहां पे बहुत सारे बच्चे ज्वाइंट हैं, तो वहां पे आप अगर ज्वाइन करते हैं तो ज्वाइन करके आप एक दूसरे का हेल्प कर सकते हैं और वहां पे डिस्कशन आप लोग ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज मेरे को आप लोगों को क्लियर करना था। सो गाइस ज्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और आपको स्लाइड बाय स्लाइड क्वेश्चंस को दिखाते हैं, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख करके बताऊंगा तो वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा। तो स्लाइड बाय स्लाइड मैं आप लोगों को क्वेश्चन दिखाऊंगा, आप लोगों को बस एज इट इज स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।